हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? बताने के लिए कमेंट में राधे राधे जरूर लिखिएगा। दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे कि प्रेगनेंसी में यदि आपके नाभि यानी बेली बटन बाहर की ओर निकली हुई है तो गर्भ में बेटा है या बेटी है, या फिर आपकी नाभि अंदर की ओर है तो ये किसकी ओर इशारा करते हैं। दोस्तों, वैसे तो आपने YouTube में कई लोग को कहते सुना होगा कि बेली बटन अगर बाहर की ओर है तो आपने लड़का कंसीव किया है, लेकिन वहीं पर अगर आपकी बेली बटन अंदर की ओर है तो फिर आपने एक लड़की कंसीव की है। ये बात कहाँ तक सही है? अपनी दोनों प्रेगनेंसीज में मैंने क्या एक्सपीरियंस किया अपनी बेली बटन को लेके। दोस्तों, जब मैंने फर्स्ट टाइम कंसीव किया था मुझे बेटा कंसीव हुआ था और मैंने दूसरी बार कंसीव किया वो मुझे बेटी कंसीव हुई थी। मैं भी अपनी प्रेगनेंसी में यूट्यूब में ये सारी बातें बहुत ज़्यादा पसंद किया करती थी, इसको सर्च किया करती थी, बेटे होने के लक्षण को देखा करती थी। तो यूट्यूब में यही बताया गया था कि अगर आपकी नाभि बाहर की ओर है तब आपने बेटा कंसीव किया है। लेकिन दोस्तों, ऐसा कुछ नहीं हुआ। मैं इंतज़ार करती थी कि मेरी नाभि बाहर की ओर हो और पहला मुझे बेटा हो, क्योंकि अगर फैमिली में एक बेटा है और एक बेटी है तभी हमारी फैमिली कंप्लीट मानी जाती है। तो दोस्तों, मैं भी इंतज़ार किया करती थी कि प्रेगनेंसी में मेरी बेली बटन बाहर की ओर हो जाए, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। बेली बटन मेरी बाहर नहीं हुई थी, लेकिन मैंने बेटा ही कंसीव किया था। जिस प्रेगनेंसी में मेरी बेली बटन बाहर की ओर नहीं थी उसमें मैंने बेटा कंसीव किया था, लेकिन जिसमें मेरी बेली बटन बाहर की ओर थी उसमें मैंने अपनी बेटी कंसीव की थी। तो ये बेली बटन का बाहर आना या अंदर आना दोस्तों, इससे बेटा या बेटी का पता नहीं लगाया जा सकता है। जिन पेरेंट्स को एक बेटा है वो एक बेटी का इंतज़ार करते हैं और जिन्हें बेटी है वो बेटे का इंतज़ार करते हैं, क्योंकि गाइस अपनी फैमिली सभी को कंप्लीट करनी होती है। बेटी के टाइम मुझे आशंका थी कि कहीं दोबारा मुझे बेटा ना हो जाए और मैं यही चाहती थी कि मुझे एक बेटी हो जाए, लेकिन बाद में मुझे ये पता चला कि मैंने बेटी ही कंसीव की थी। तो दोस्तों, यदि आप सोचते हैं कि लक्षण के अनुसार आपको बेटा होगा या फिर बेटी होगी, आप भी अपनी प्रेगनेंसी में ऐसी वीडियोस देखते हैं और इस बात पर बिलीव करते हैं तो आप बिल्कुल भी परेशान ना हो। आपको कुछ भी हो सकता है, बेटा या बेटी। जब कुछ महिलाओं में एक ही लक्षण देखे जाते हैं, सेम ही लक्षण पर सेम ही चीज़ होती है, तब उसे मान लिया जाता है कि ये बेटे होने का लक्षण है या फिर बेटी होने का लक्षण है। ये बिल्कुल भी सही नहीं है कि उन लक्षण के अनुसार आपको बेटा ही होगा या फिर बेटी ही होगी। आपकी प्रेगनेंसी में आपके नाभि बटन के निकलने का भी एक कारण होता है दोस्तों। जब पेट अंदर की तरफ रहता है तब बेली बटन भी अंदर रहती है, लेकिन जब पेट में बच्चा आता है तो पेट में एक प्रेशर पड़ता है अंदर की तरफ से, जिससे बेली बटन बाहर की ओर आपको दिखाई देती है।
प्रेगनेंसी में अक्सर लेडीज़ों की जो बेली बटन होती है वो बाहर की ओर ही होती है, तो इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि आपने बेटा ही कंसीव किया है, आप बेटी भी कंसीव कर सकती हैं। उम्मीद करती हूँ कि आपको वीडियो में बताई गई बातें समझ में आ गई होंगी और आप अपनी बेली बटन को लेके बिल्कुल भी परेशान नहीं होंगे। बेटा या बेटी किसी को कुछ भी हो सकता है, बेली बटन का इससे कोई भी लेना देना नहीं है। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा।